Bollywood industry में the tragedy queen के नाम से जाने वाली मशहूर एक्ट्रेस मीना कुमारी, जिन्होंने अपनी ब्रिलियंट एक्टिंग से कई फिल्मों को ब्लॉकबस्टर बनाने में ज़बरदस्त भूमिका निभाई। उन्होंने 10वें फिल्म फेयर अवार्ड्स में 3 सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के नामांकन प्राप्त करके इतिहास रच दिया था। हालांकि आज ये हमारे बीच नहीं है, लेकिन इनके गाने आज भी लोगों के जुबां पर रहते हैं। फिर चाहे बात हो सॉन्ग अजीब दास्तां है ये, कहाँ शुरू कहाँ ख़त्म की, या फिर इन्हीं लोगों ने ले लिया दुपट्टा मेरा जैसे सुपरहिट सॉन्ग की, इन्होंने अपने हर एक किरदार को बखूबी निभाया और दर्शकों से खूब सुर्खियां बटोरी। आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको मीना कुमारी की फैमिली और उनकी जीवन से रूबरू करवाने वाले हैं। अगर आप भी जानना चाहते हैं इनकी फैमिली और इनके जीवन के बारे में तो बने रहें हमारे साथ। The tragedy queen Meena Kumari का जन्म 1 अगस्त 1933 को मुंबई में हुआ। उन्होंने यहीं से अपनी स्कूली शिक्षा प्राप्त की। इनका रियल नेम महजबी बानो था। साल 1940 में आई फिल्म एक ही भूल के दौरान विजय भट्ट ने इनका नाम बदलकर बेबी मीना रख दिया। मीना कुमारी ने महज 4 साल की उम्र में ही अपने अभिनय करियर की शुरुआत कर दी थी। कुमारी ने साहिब बीबी और गुलाम, पाकीज़ा, मेरे अपने, आरती, Baiju Bawra, Dil Ek Mandir, फूल और पत्थर जैसी तकरीबन 92 फिल्मों में अपने किरदार को बखूबी निभाया और दर्शकों से खूब लोकप्रियता हासिल की। अगर बात करें इनकी पर्सनल लाइफ के बारे में तो इनके पिता का नाम अली बख्श था और इनकी मां का नाम इकबाल बेगम था। इनकी जूनियर बहन का नाम खुर्शीद बानो था और इनकी यंगर सिस्टर मलिका थी। मलिका चाइल्ड आर्टिस्ट थी। 14 फरवरी 1952 में कमाल अमरोही और मीना कुमारी ने गुपचुप तरीके से निकाह समारोह में शादी कर ली थी। आपको बता दें कि कमाल अमरोही पहले से शादीशुदा थे और उनकी पहली शादी से उन्हें 3 बच्चे भी थे। हालांकि यह सब जानते हुए भी मीना कुमारी ने इनसे शादी कर ली, लेकिन इनकी ये शादी ज़्यादा समय तक नहीं चल पाई और साल 1964 में यह दोनों अलग हो गए। और जब यह दोनों अलग हुए तो कमाल अमरोही शराब की लत से जूझ रहे थे, जहां उन्होंने मीना कुमारी का नाम बॉलीवुड इंडस्ट्री के दिग्गज अभिनेता धर्मेंद्र के साथ जोड़ा। इतना ही नहीं बल्कि गुलजार और सावन कुमार के साथ भी इनका नाम जोड़ा गया, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। अलग होने के बाद मीना कुमारी ने किसी और की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखा था। 28 मार्च 1972 को मीना कुमारी को सेंट एलिजाबेथ नर्गिस होम में भर्ती कराया गया। वह 2 दिन बाद कोमा में चली गई और कुछ ही समय बाद 31 मार्च 1972 को उनकी मृत्यु हो गई। उनकी मौत का कारण लीवर सिरोसिस बताया गया था। तो दोस्तों, आपको मीना कुमारी की जीवनी और फैमिली के बारे में जानकर कैसा लगा? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।